हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Israfil study में। आज के इस वीडियो में हम वर्गमूल निकालने का शानदार ट्रिक देखेंगे, वो भी जिस संख्या का वर्गमूल पूर्ण रूप से नहीं निकलता है। जैसे कि यहाँ पर सत्रह है, इक्कीस है, तेरह है और छब्बीस है, तो इसका वर्गमूल पूर्ण रूप से नहीं निकलता है। तो हम इस चारों का वर्गमूल ट्रिक से निकालेंगे शानदार तरीका से। यदि हमें चार का वर्गमूल निकालना हो तो हम किस प्रकार निकालते हैं, हम लिखेंगे रूट अंडर चार को हम दो गुने दो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए दो का जोड़ा बन रहा है, तो यहाँ से एक दो निकल कर आ जाएगा, तो चार का वर्गमूल दो होगा। इसी प्रकार यदि हमें नौ का वर्गमूल निकालना हो तो लिखेंगे रूट अंडर नौ को हम तीन गुने तीन लिख सकते हैं। तो देखिए तीन का जोड़ा है तो एक तीन निकल कर आ जाएगा, तो नौ का वर्गमूल तीन होगा। इसी प्रकार सोलह का वर्गमूल निकालना हो तो सोलह को हम लिख सकते हैं चार गुने चार, चार का जोड़ा बन गया तो एक चार निकल कर आ जाएगा, तो सोलह का वर्गमूल होगा चार। लेकिन जब हमें सत्रह का वर्गमूल निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, तो देखिए यहाँ पर पहली संख्या है रूट सत्रह, तो इसका हम वर्गमूल निकालेंगे। तो देखिए दोस्तों ट्रिक, ट्रिक ये है, यहाँ पर संख्या सत्रह है ना, तो हम इसके आसपास वाली ऐसी संख्या लेंगे जिसका वर्गमूल पूर्ण रूप से निकल जाता है। तो यहाँ पर सत्रह है तो सत्रह के आसपास वाली संख्या होगा सोलह, जिसका वर्गमूल पूर्ण रूप से निकल जाता है। यह है ट्रिक। तो लिखेंगे यहाँ पर हम रूट सोलह, ठीक है, इसका वर्गमूल पूर्ण रूप से निकल जाता है। अब देखिए हमारा संख्या क्या था, रूट सत्रह, और यहाँ पर रूट सोलह है, तो यहाँ पर सत्रह से कितना कम है, एक कम है, तो यहाँ पर हम प्लस एक लिखेंगे, ठीक है, ये है ट्रिक। अब देखिए तो सोलह का वर्गमूल कितना होता है, चार, तो लिखेंगे चार, फिर लिखेंगे प्लस एक। अब ध्यान दीजिए, जैसे हम वर्गमूल करेंगे और इस एक को लिखेंगे तो इस चार में हम दो से गुना कर कर एक के बट्टा में लिखेंगे, तो चार में दो से गुना करेंगे क्या होगा, आठ, तो आठ को हम इस एक के हर में लिखेंगे। अब यहाँ पर हम भिन्न का जोड़ बनाएंगे, तो चार से आठ में गुना करेंगे आठ सौ के बत्तीस, बत्तीस में एक जोड़ेंगे तो तैंतीस होगा और बट्टा में आठ होगा। जब हम तैंतीस में आठ से भाग देंगे तो संख्या प्राप्त होगा चार दशमलव एक दो, तो ये होगा सत्रह का वर्गमूल।
अब दूसरा क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है रूट इक्कीस, तो इसका हमें वर्गमूल निकालना है। तो कॉन्सेप्ट क्या है, इक्कीस के आसपास वाली संख्या लेंगे जिसका वर्गमूल पूर्ण रूप से निकल जाता है। तो दोस्तों इसके आसपास वाली भी संख्या हमारा रूट सोलह होगा, तो यहाँ पर लिखेंगे रूट सोलह। अब देखिए रूट सोलह इक्कीस से कितना कम है, पाँच कम है, तो अब यहाँ पर हम लिखेंगे प्लस पाँच। अब यहाँ पर सोलह का वर्गमूल निकाल लेंगे जो क्या होगा चार, फिर प्लस में पाँच है तो पाँच लिखेंगे। अब हम दो से चार में गुना करेंगे और पाँच के हर में लिखेंगे, तो चार दूना आठ होगा तो आठ लिखेंगे पाँच के हर में। चलिए अब जोड़ बना लेते हैं, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस में पाँच जोड़ेंगे तो सैंतीस होगा, तो लिखेंगे सैंतीस और बट्टा में आठ है तो आठ। जब हम सैंतीस से आठ में भाग देंगे तो ये होगा चार दशमलव छः दो, तो ये है इक्कीस का वर्गमूल। अब हम रूट तेरह का वर्गमूल निकालेंगे, तो इसका वर्गमूल पूर्ण रूप से नहीं निकलेगा, तो हम इसके आसपास वाली संख्या लेंगे जिसका वर्गमूल पूर्ण रूप से निकल जाता है। तो तेरह के आसपास वाली संख्या होगा दोस्तों रूट नौ, तो लिखेंगे यहाँ पर रूट नौ। तेरह से कितना कम है, चार कम है, तो प्लस चार लिखेंगे हटाकर। उसके बाद हम नौ का वर्गमूल करेंगे, नौ का वर्गमूल तीन होता है तो तीन लिखेंगे, फिर प्लस में चार। अब हम दो से तीन में गुना कर देंगे और चार के हर में लिखेंगे, तो दो तिया छः होता है तो छः को लिखेंगे। अब चलिए क्रॉस में गुना कर लेते हैं, छः तिया अठारह, अठारह और चार बाईस, और बट्टा में छः होगा। बाईस से छः में भाग देंगे तो हमारा संख्या प्राप्त होगा तीन दशमलव छः छः, ठीक है। तो ये है रूट तेरह का वर्गमूल। चलिए अब हम रूट छब्बीस का वर्गमूल निकालेंगे। तो इसके आसपास वाली संख्या देखेंगे जिसका वर्गमूल पूर्ण रूप से निकल जाता है। तो इसके आसपास वाली संख्या दोस्तों होगा रूट पच्चीस, ठीक है। छब्बीस से एक कम है तो प्लस एक को हम यहाँ पर लिखेंगे। अब <clears throat> पच्चीस का वर्गमूल करेंगे पाँच प्लस एक है तो एक, पाँच में दो से गुना करेंगे दस। तो चलिए अब गुना कर लेते हैं, दस पंचे पचास, पचास और एक इक्यावन, तो लिखेंगे इक्यावन और बट्टा में दस। इक्यावन से दस में भाग देंगे तो क्या होगा, एक संख्या के बाद दशमलव लग जाएगा दाहि, दाहिने साइड से, तो लिखेंगे इक्यावन। दाहिने साइड से एक संख्या के बाद दशमलव लगाएंगे तो क्या होगा, पाँच दशमलव एक। तो छब्बीस का वर्गमूल होगा पाँच दशमलव एक। तो दोस्तों इस प्रकार हम इस चारों संख्याओं का वर्गमूल निकालेंगे ट्रिक से। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।